अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा मज़मून का उन्वान है mera taaruf। Urdu में कहते हैं mera taaruf, इंग्लिश में कहते हैं my self, Marathi में कहते हैं माझा परिचय और हिंदी में कहते हैं मैं। ठीक है, अब मैं पढ़ना शुरू करती हूँ, मगर यहाँ आप अपने हिसाब से चेंजेस ज़रूर करना, यानी जो आपका नाम है, आपकी वालिदा का नाम है, आपके वालिद का नाम है, आपकी उम्र, आपकी जमात, आपकी पसंद, वो आपको यहाँ पर बदल देनी है, यानी आपको अपने ही बारे में सब लिखना है। ठीक है, तो मैं पढ़ना शुरू करती हूँ। मैं एक लड़की हूँ, मेरा नाम आमना है। यहाँ आपका जो नाम है आपने वो लिखना है। मैं पंजुम जमात में पढ़ती हूँ। आप जिस भी जमात में होंगी, दोम में, सोम में, चहारुम में, आपने यहाँ वो लिखना है। मेरी उम्र 10 साल है, यहाँ आपने अपनी उम्र लिखनी है। मेरी स्कूल का नाम अंजुमन इस्लाम है, आपकी स्कूल का नाम जो भी है आपने वो लिखना है। मेरे वालिद का नाम आरिफ है, मेरी वालिदा का नाम SHAHIN है, यहाँ भी आपने अपने वालिद और वालिदा का नाम लिखना है। मेरे 2 भाई हैं, आपके जितने भाई और जितनी बहन है आपने वो लिखना है। मुझे कहानियाँ पढ़ना पसंद है, अगर आपको कुछ और पसंद है तो आप वो लिख सकती हैं। मुझे ड्राइंग बनाने का शौक़ है, अगर आपको कलर करने का शौक़ है, आपको बैडमिंटन खेलने का शौक़ है तो आप यहाँ वो लिख सकती हैं। मेरा पसंदीदा रंग गुलाबी है। मेरी सहेली का नाम हीना है, आप अपनी सहेली का नाम लिखिए और अगर एक से ज़्यादा आपकी सहेलियां हैं तो आप सबका नाम लिख दीजिए। मुझे खीर बहुत पसंद है, अगर आपको बिरयानी पसंद है तो आपने यहाँ बिरयानी लिखनी है। मैं अपने अम्मी अब्बू से बहुत प्यार करती हूँ और आप अपने अम्मी अब्बू के बारे में, अपनी स्कूल की टीचर के बारे में, अपने दोस्तों के बारे में, अपनी पसंद नापसंद के बारे में जो चाहें mera taaruf में हम वो सब पॉइंट्स लिख सकते हैं। ठीक है, अपने ताल्लुक से हर चीज़ हम इसमें लिख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा और हर बार की तरह इस बार भी कहती हूँ कि ख़ुद से लिखने की कोशिश कीजिए, इसमें और जुमले ऐड कीजिए, उससे आपकी लिखने की सलाहियत बढ़ेगी और आप खुद से बहुत अच्छा अच्छा लिखने लग जाओगे। बहुत शुक्रिया। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।